Hi guys welcome to Vijeta's dream kitchen आज मैं बनाने वाली हूँ traditional Middle Eastern dessert kunafa. ये बहुत टेस्टी होता है, आप सब भी इसे ज़रूर ट्राई करना। कुनाफा का एक स्पेशल डो होता है जो इंडिया में मिलना बहुत मुश्किल होता है, ऑनलाइन में भी नहीं मिलता है ये। तो मैं इसे सेवइयों से ही बना लेती हूँ या फिर वर्मिसिली से भी आप इसे बना सकते हो। इस तरह से सेवइयों को तोड़ के रेडी रख लेना है। और अब मैं बनाने वाली हूँ चाशनी। एक कप चीनी, एक कप पानी, मीन्स बराबर मात्रा में पानी और चीनी को उबालना है। एक बार उबाल आ जाए तो फिर मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ा सा केसर। आप कोई सा भी फ्लेवर इसमें ऐड कर सकते हो, जिस तरह से इलायची, केवड़ा एसेंस या फिर रोज़ वाटर। दो चार बूंदे नींबू की डालेंगे ताकि ये चाशनी क्रिस्टलाइज ना हो। और बस एक तार की ही चाशनी बनानी है, दो तार की नहीं बनानी है। जैसे ही एक तार की चाशनी बन के रेडी हो जाए, फ्लेम को कर देंगे ऑफ और चाशनी को एक बोल में निकाल के बस एक साइड में रख देंगे। और इसके बाद बनाने वाली हूँ मैं कुनफा क्रीम। ये भी एक स्पेशल क्रीम होती है, इसमें चीज़ ऐड होती है। तो तीन क्यूब्स मैंने अमूल चीज़ प्रोसेस चीज़ ली है। जनरली इसमें मोज़रेला चीज़ ऐड करते हैं, बट मैंने प्रोसेस्ड वाली ली है। 200 ml दूध डाला, हल्का सा मिक्स किया अच्छे से, क्रश कर लिया चीज़ को। और फिर अब इसमें मैं डालने वाली हूँ मिल्क पाउडर। ये 100 ग्राम मिल्क पाउडर डाल दिया। 25 ग्राम्स इसमें कॉर्नफ्लावर डाला और ये 50 ग्राम मैंने डाल दी चीनी। अच्छे से मिक्स कर लें, मीन्स शुगर पाउडर यूज़ कर रही हूँ मैं। अच्छे से मिक्स कर लें और फिर इसे भी कढ़ाई में डालेंगे, गैस ऑन करेंगे और जैसे ही उबलने लगे तो फ्लेम को कर देंगे मीडियम या फिर लो। और जैसे ही ये गाढ़ा होने लगे, क्रीमी होने लगे, तो बस हल्की आंच में थोड़ी देर इसे चलाते हुए बस ऐसे घोल लेंगे और ताकि बिल्कुल इसका जो टेक्सचर है एकदम क्रीमी हो जाए, मुलायम सा। और ये रेडी है, इसे भी एक बोल में निकाल के एक साइड में रख लेते हैं। और थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो इसमें कुछ बूंदें मैंने वनीला एसेंस की डाल दी है, क्योंकि वनीला एसेंस का फ्लेवर हमें पसंद है। बटर को मैंने एक घंटे पहले ही फ्रिज से बाहर निकाल दिया था, पिघल चुका है, बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे है बटर। दो टेबलस्पून बटर डाल दिया सेवइयों में और थोड़ा सा फूड कलर डालना है, वन फोर्थ टी स्पून से भी कम फूड कलर डाला, बटर डाला और अच्छे से मसल के सेवइयों में मिक्स कर लेंगे बटर और कलर को। और एक पैन में बटर ब्रश कर लें अच्छे से और इसके बाद आधी सेवइयों को हम इसमें डाल देंगे अच्छे से दबा के, जैसे मैं दिखा रही हूँ बिल्कुल इस तरह से इसे सेट करना है। बहुत ही टाइट सेट करेंगे।
ये सेट हो गया और अब मैं kunafa क्रीम डालती हूँ। जिस तरह से हम पिज़्ज़ा में टॉपिंग डालते हैं, साइड्स में नहीं डालते, बिल्कुल सेम तरीके से ये क्रीम भी साइड्स में नहीं डालनी है, अदरवाइज़ ये निकल आएगी बाहर पैन में और चिपकने लगेगी। और बाकी की जो सेवैयाँ थी वो ऊपर से डाल दी। इसे भी अच्छे से पैट करके पूरा सेट कर लेना है। पैट करके बिल्कुल सेट कर लिया मैंने और चम्मच से साइड्स भी एकदम इवन कर लेने हैं। ये हो गया। और अब गैस ऑन कर देती हूँ। डायरेक्ट हीट पे इसे रखेंगे एक मिनट और फिर इसके नीचे रख देंगे एक तवा। डायरेक्ट हीट थोड़ी देर लग जाए, थोड़ा गर्म हो जाए, फिर तवे के ऊपर पैन को रख के फ्लेम को मीडियम या लो पे कर लेंगे और इसके बाद एक और पैन रेडी कर लेंगे बटर लगा के। ये थोड़ा सा चेक कर लेंगे कि साइड्स में ये गोल्डन हुआ है कि नहीं। जैसे ही kunafa एक साइड से गोल्डन हो जाए तो दूसरे वाला पैन जिसमें बटर लगा के रखा था उसमें मैंने फ्लिप कर लिया है और फिर इसे डायरेक्ट हीट पे रख दिया है। अब मीडियम फ्लेम पे रखेंगे इसे पाँच मिनट तक और फिर इसके बाद लो फ्लेम पे तब तक इसे बेक करेंगे जब तक ये गोल्डन ना हो जाए। आपको समझ आ जाएगा, आप अगर साइड से देखोगे कि ये गोल्डन हो गया है तो मैंने इसे प्लेट में फ्लिप कर लिया, ये रेडी है, इसे निकाल लिया प्लेट में, पिस्ता से इसे गार्निश किया और लास्टली इसके ऊपर डालना है शुगर सिरप। अब डाल देती हूँ, ये देखो धीरे धीरे शुगर सिरप डाला और ये kunafa खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। इसे ज़रूर ट्राई करना। मेरी रेसिपी अगर पसंद आए तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल बटन प्रेस करना ताकि न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। लाइक करना, कमेंट करना, फ्रेंड्स फैमिली के साथ इस रेसिपी को शेयर करना और हाँ, मेरे चैनल में आते रहना। Have a nice day, bye bye, take care. Thank you so much for watching.